दोस्तों, आप लोग सम्राट अशोक के बारे तो सुना ही होगा, एक ऐसा शासक जिसका तुलना विश्व भर में नहीं किया जा सकता। दोस्तों, हमारे भारत देश के झंडे में जो चक्र है वह अशोक का ही धर्म चक्र है तथा भारत का जो राष्ट्रीय प्रतीक है वह अशोक का ही स्तंभ है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि अशोक कौन था और अशोक का जो हृदय परिवर्तन हुआ वो क्यों हुआ, उसका क्या क्या वजह था। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। कहा जाता है कि अशोक एक बहुत आक्रामक और ताकतवर शासक था। उन्होंने पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में शासन किया था, परंतु एक युद्ध ने उसके हृदय को इतना परिवर्तित कर दिया कि फिर उसने कभी युद्ध नहीं करने का संकल्प लिया। तो चलिए दोस्तों, समझते हैं सम्राट अशोक को। सम्राट देवनाम प्रिय प्रियदर्शी अशोक का जन्म 304 ईसा पूर्व में हुआ था। वह मौर्य वंश के तीसरे शासक थे, अर्थात चंद्रगुप्त मौर्य के पोते थे। अशोक के पिता का नाम बिंदुसार था तथा माता का नाम सुभद्रांगी था। अशोक के पिता सम्राट बिंदुसार मौर्य वंश के दूसरे शासक थे। मौर्य वंश की स्थापना 322 ईसा पूर्व सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य ने मगध में किया था, जिसकी राजधानी पाटलिपुत्र था, जो अभी वर्तमान में पटना है। सम्राट अशोक के शासनकाल में ही मगध साम्राज्य का बेहद विस्तार हुआ। चक्रवर्ती सम्राट अशोक के कारण ही आज दुनिया भर में मौर्य साम्राज्य महान माना जाता है। अशोक ने 273 ईसा पूर्व से 232 ईसा पूर्व तक यानी 41 वर्ष तक शासन किया था। महाराजा बिंदुसार ने अशोक को उनके गुणों से प्रभावित होकर उपराज बनाकर उज्जैन भेजा था। वहीं उज्जैन में अशोक को एक लड़की से प्यार हो गया। फिर अशोक ने उससे शादी कर लिया। उस स्त्री से अशोक के दो बच्चे हुए, एक पुत्र तथा एक पुत्री। पुत्र का नाम महेंद्र था और पुत्री का नाम था संघमित्रा। इसी दौरान तक्षशिला में विद्रोह होने लगा। राजा बिंदुसार ने विद्रोह को शांत कराने के लिए अशोक को तक्षशिला भेजा। अशोक अपने विवेक और न्यायिक समीकरण के साथ विद्रोह को शांत कर दिया और जनता का दिल जीत लिया। अशोक के गुणों से प्रभावित होकर लोग चाहते थे कि अशोक को ही मगध का राजा बनाया जाए, परंतु महाराजा बिंदुसार उसे राजा बनाना नहीं चाहते थे। महाराजा बिंदुसार अपने ज्येष्ठ पुत्र सुसीम को मगध का सम्राट बनाना चाहते थे और वहीं कुछ मंत्री और आचार्य राधागुप्त अशोक को राजा बनाना चाहते थे। आचार्य राधागुप्त की चालाकी के कारण ही अशोक मगध साम्राज्य के महाराजा बने। अब समझते हैं कि अशोक का हृदय परिवर्तन कैसे हुआ। तो इसके लिए सबसे पहले हमें कलिंग युद्ध के बारे जानना होगा।
तो दोस्तों, सम्राट अशोक ने 261 ईसा पूर्व कलिंग पर आक्रमण कर दिया था, क्योंकि अशोक कलिंग पर विजय पाकर अपना साम्राज्य विस्तृत करना चाहता था। दोस्तों, वर्तमान में जो उड़ीसा राज्य है वह उस समय कलिंग था। कलिंग के युद्ध में अशोक की जीत तो हो गई, परंतु ये जीत उसके हृदय को झिझोड़ के रख दिया। कलिंग के युद्ध में लगभग 1 लाख लोग मारे गए थे और 1.5 लाख से भी अधिक लोग घायल हुए थे। इस भयानक युद्ध में सिर्फ सैनिक ही नहीं मरे थे, बल्कि महिला और बच्चे भी मरे थे। इस भयानक नरसंहार को देखकर अशोक का हृदय ही परिवर्तित हो गया। उसने सोचा कि इस जीत से मुझे क्या मिला, सिर्फ मेरा साम्राज्य ही तो बड़ा हुआ, परंतु लाखों लोगों को अपना जान गंवाना पड़ा, लाखों लोगों का परिवार तबाह हो गया। इस युद्ध ने अशोक के हृदय में इतना प्रभाव डाला कि फिर उसने कभी भी युद्ध नहीं करने का प्रतिज्ञा लिया और अपनी मन की शांति के लिए उन्होंने बौद्ध धर्म को अपना लिया। वह लोगों को लड़ाई नहीं करने का सलाह दिया तथा शांति से रहने का आग्रह भी किया। कहा जाता है कि अशोक को बौद्ध धर्म की प्रेरणा उसके भतीजा निग्रोध से मिला। निग्रोध एक बौद्ध भिक्षुक था जो राजकुमार सुसीम का ही पुत्र था। अशोक ने बौद्ध धर्म का खूब प्रचार प्रसार किया। उन्होंने जगह जगह पर बौद्ध स्तूप बनवाए, बहुत सारे दूतों को दूर दूर तक बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए भेजा। उन्होंने बहुत सारे बुद्ध की प्रतिमा भी बनवाए। अशोक बहुत ही अच्छे शासक बन गए थे। उन्होंने कभी भी किसी को बौद्ध धर्म अपनाने के लिए बाध्य नहीं किया। वह कहते थे कि जिसे जो धर्म मानना है वो मान सकता है। बौद्ध धर्म को अशोक ने विश्व धर्म का मान्यता दिलवाया। उन्होंने बौद्ध धर्म की प्रचार के लिए अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को भिक्षुक के रूप में श्रीलंका भेजा। नैतिकता, भाईचारा और प्रेम का संदेश देने के लिए अशोक बहुत सारे शिलालेख लिखवाए। भारत के झंडे में स्थित अशोक चक्र भी सम्राट अशोक का ही then है तथा चार सिंहों वाला हमारा राष्ट्रीय प्रतीक भी अशोक का ही then है। साथ ही साथ भारत में सबसे पहले धर्मनिरपेक्षता का शुरुआत अशोक ने ही किया था। अशोक ने धम्म नीति के प्रसार के लिए धम्म महामात्रों का नियुक्ति भी किया था। दोस्तों, सम्राट अशोक एक न्यायप्रिय, सर्वप्रिय, दयालु और एक शक्तिशाली शासक थे। दोस्तों, अशोक का हृदय बहुत ही दयालु हो गया था। उसने ना सिर्फ मानव बल्कि जानवरों की रक्षा के लिए भी बहुत सारे काम किए थे। उन्होंने जगह जगह पर वृक्ष लगवाए ताकि सिर्फ आदमी ही नहीं पशुओं को भी छाया मिले। कुएं तालाब खुदवाए ताकि सभी को पर्याप्त पानी मिले। लोगों को रहने के लिए उन्होंने आश्रय का निर्माण भी करवाया। उन्होंने लोगों के साथ साथ पशुओं के इलाज के लिए भी चिकित्सालय खुलवाए।
सम्राट अशोक अपने संदेश और आदेशों को शिलालेख और स्तंभों के जरिए साम्राज्य के कोने कोने तक पहुंचाया। दोस्तों, अशोक ने जहां जहां भी शासन किया वहां वह पहचान के रूप में अशोक स्तंभ बनवाए। उन्होंने हजारों बौद्ध स्तूपों का निर्माण भी करवाया। कहा जाता है कि उन्होंने 3 वर्ष के अंदर 84,000 स्तूपों का निर्माण करवाया था। दोस्तों, सम्राट अशोक को लोग देवनाम प्रिय प्रियदर्शी अशोक के नाम से भी जानते हैं। सम्राट अशोक एक महान शासक थे। वे आकाश में चमकने वाला एक सितारे की तरह हैं जो हमेशा चमकते ही रहेंगे। दोस्तों, आपको सम्राट अशोक की ये कहानी कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपका अशोक के प्रति कोई विचार है तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिले। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां हम लोग ऐसे ही किसी महान शख्सियत के बारे में जानेंगे। तब तक के लिए जय हिंद और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।